ओके स्टूडेंट, हमने क्लास 9th का चैप्टर शुरू किया हुआ है फिजिक्स का, पहला जो चैप्टर था जिसका नाम था मोशन। आज हम उसी चैप्टर में, आज हम आगे उसका सब topic physical quantities of motion क्या होती हैं वो आज हम डिस्कस करेंगे। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि आपने जो पहले हमने पढ़ा उसके बारे में आप नॉलेज होगी। तो आज हम इस चैप्टर में सबसे पहले पढ़ेंगे distance, physical quantities of motion क्या होती हैं। डिस्टेंस, डिस्टेंस है वो क्या होता है, displacement, speed, velocity, acceleration, uniform and non uniform motion and graphs. पहले हमने डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट के बारे में पढ़ लिया है, आज हम स्पीड और वेलोसिटी के बारे में पढ़ने की कोशिश करेंगे। तो सबसे पहले हम पढ़ेंगे कि वेलोसिटी, स्पीड और वेलोसिटी क्या होती हैं। स्पीड हो गई the distance travel by body per unit time, per unit time में जो बॉडी डिस्टेंस कवर करती है उसको हम स्पीड बोलते हैं। स्पीड का फॉर्मूला होता है speed is equal to distance कितना कवर किया और टाइम। तो डिस्टेंस को हम मीटर में मेयर करते हैं, टाइम को सेकेंड्स में मेयर करते हैं। तो उसके बाद वेलोसिटी जो है, velocity the distance travel by body per unit time, distance जो वेलोसिटी पर यूनिट टाइम करती है लेकिन उसमें डायरेक्शन गिवन होती है गिवन डायरेक्शन में, तो उसको हम बोलते हैं velocity. It is a speed with direction. ये भी स्पीड एक किस्म की होती है लेकिन इसमें डायरेक्शन होती है। वेलोसिटी किसके बराबर होता है, डिस्प्लेसमेंट ओवर टाइम। डिस्प्लेसमेंट को मीटर में किया जाता है और टाइम को सेकेंड्स में। इसके और पॉइंट्स हम पढ़ लेते हैं। ये ए स्केलर क्वांटिटी होती है जिसमें हमने पढ़ा था सिर्फ मैग्नीट्यूड होता है, डायरेक्शन नहीं होती। तो वेलोसिटी जो है it is a vector quantity होती है जिसकी मैग्नीट्यूड डायरेक्शन दोनों होते हैं। तो ये इट इज़ ऑलवेज पॉजिटिव, ये हमेशा पॉजिटिव होता है और जो वेलोसिटी है ये पॉजिटिव और नेगेटिव होती है। हम अब एग्जांपल में इसको समझेंगे। उसके बाद ऐसा यूनिट क्या होता है, मीटर पर सेकेंड हो गया और आ, इसका भी मीटर पर सेकेंड होता है। अब हम आगे पढ़ेंगे इसको कि एवरेज स्पीड क्या होती है और एवरेज वेलोसिटी क्या होती है। इसके फार्मूले हम आपको ये बता रहे हैं क्योंकि ये न्यूमेरिकल सॉल्व करने में, प्रॉब्लम करने में इस यूनिट में जो आपको हेल्प करेंगे। तो एवरेज स्पीड होती है, एवरेज स्पीड किसके बराबर होता है, टोटल डिस्टेंस। अगर दो तीन स्पीडें दी हैं तो टोटल डिस्टेंस कितना कवर किया है और उन स्पीड्स में टोटल टाइम कितना लिया, वो ये एवरेज स्पीड निकालने के लिए काम आता है। उसके बाद एवरेज वेलोसिटी भी सेम है, इसमें average velocity initial velocity plus final velocity को प्लस किया जाता है और डिवाइड टू से किया जाता है। ये दोनों जो फार्मूले हैं आपको न्यूमेरिकल सॉल्व करने में, प्रॉब्लम जो हमारे यहाँ यूनिट में आएंगी उनको सॉल्व करने में हेल्प करेंगे। अब हम पढ़ें टाइप्स ऑफ मोशन। अब टाइप्स ऑफ मोशन में था एक यूनिफॉर्म मोशन होता है, दूसरा नॉन यूनिफॉर्म होता है। सबसे पहले हम अंडरस्टैंड करते हैं यूनिफॉर्म मोशन क्या होता है। When a body travels equal distance in equal interval of time then the motion is said to be uniform motion होता है। जब कोई बॉडी इक्वल डिस्टेंस इक्वल समय के अंदर कवर करती है उसको हम बोलते हैं यूनिफॉर्म मोशन। जैसे एग्जांपल यहाँ देखते हैं, देखिए यहाँ से जीरो से शुरू हुआ, जीरो से यहाँ हंड्रेड गया, हंड्रेड के बाद टू हंड्रेड गया, टू हंड्रेड के बाद थ्री हंड्रेड, और इनके बीच का डिस्टेंस हंड्रेड हंड्रेड का है सब में। और नीचे अगर टाइम देखें, ऐसे नाइन से टेन वन ओवर हो गया, टेन से इलेवन वन ओवर हो गया, ऐसे इनके बीच में डिस्टेंस जो है। और जब ये जो ये गाड़ी है ये ज़ीरो से हंड्रेड तक जाएगी तो इसका मतलब उसने एक घंटे में हंड्रेड किलोमीटर किया। फिर वहाँ हंड्रेड से अगर आगे टू हंड्रेड तक फिर जाती है तो उसका मतलब टेन से ग्यारह यहाँ भी हंड्रेड का उसने कवर किया और यहाँ भी टाइम बराबर लिया। इसलिए इक्वल डिस्टेंस और इक्वल इंटरवल टाइम को हम बोलते हैं यूनिफॉर्म मोशन। और इसका ग्राफ भी क्या होता है, जैसे वाई एक्सिस और एक्स एक्सिस में देखें यहाँ, तो ये इसका ग्राफ जो है एक स्ट्रेट लाइन बनती है, क्योंकि इक्वल डिस्टेंस और इक्वल टाइम वो कवर करती है, तो डिस्टेंस इस साइड कवर होता है, टाइम इधर कवर होता है वाई एक्सिस पे, तो टोटल अगर बराबर डिस्टेंस हो तो ग्राफ उसका स्ट्रेट लाइन होगा। अब हम देखते हैं कि सिंबल्स क्या क्या यूज होते हैं इनमें आगे। डिस्प्लेसमेंट को ऐसे डिनोट किया जाता है, डिस्टेंस को ऐसे, डिस्प्लेसमेंट को डेल्टा एस के साथ रिप्रेजेंट करते हैं, इनिशियल वेलोसिटी को यू से रिप्रेजेंट किया जाता है, फाइनल वेलोसिटी को वी से किया जाता है और टाइम को टी से, एक्सेलरेशन को ए से। अब स्पीड और वेलोसिटी एक ही बात, माइनस साइन दोनों में फर्क है, दोनों वी ही है, वी से डिनोट होते हैं फाइनल वेलोसिटी जैसे। तो हम स्पीड निकालना तो स्पीड में कैसे निकालेंगे, डिस्टेंस ओवर टाइम, तो स्पीड को हम वी से डिनोट कर सकते हैं, v equal to distance over time. ये जो सिंबल है आपको जब हम इक्वेशन ऑफ मोशन पढ़ेंगे उसमें ये काम आएंगे। उसके बाद हम पढ़ते हैं एक्सेलरेशन। एक्सेलरेशन क्या होता है? The rate of change of velocity of an object with respect to time is called acceleration होता है। जब बॉडी की वेलोसिटी रेट कितनी वेलोसिटी उसकी चेंज होती है ऑब्जेक्ट की टाइम के साथ, उसको हम बोलते हैं एक्सेलरेशन। तो एक्सेलरेशन ये it is a vector quantity होती है। एक्सेलरेशन को हम क्या करते हैं, नोट करते हैं v minus you, v हो गया फाइनल वेलोसिटी, u हो गया इनिशियल वेलोसिटी ओवर टाइम, दोनों का माइनस निकालेंगे उसको हम बोलते हैं एक्सेलरेशन। जैसे देखिए इनिशियल वेलोसिटी को यू से मेजर किया गया, रिप्रेजेंट किया गया है, फाइनल वेलोसिटी को वी से किया जाता है, टाइम को टी से। तो अगर इनके यूनिट हम निकालें जाएं तो फाइनल मास इनिशियल वेलोसिटी ये किसमें, मीटर में किया गया, डिस्टेंस कवर मीटर में होता है और टाइम सेकेंड्स में होता है, एक्सेलरेशन टाइम सेकेंड्स में हो गया, क्योंकि यहाँ ये दिया हुआ टाइम सेकेंड्स में, इसलिए it may be positive और नेगेटिव। एक्सेलरेशन पॉजिटिव भी हो सकता है, नेगेटिव हो सकता है। ये आगे एग्जांपल में हम करेंगे। Negative acceleration is also known as retardation और डी एक्सेलरेशन। नेगेटिव एक्सेलरेशन को हम रिटार्डेशन भी कहते हैं। एसआई यूनिट एक्सेलरेशन का क्या हो गया, मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। उसके बाद हम आगे पढ़ेंगे एक्सेलरेशन की टाइप्स। पॉजिटिव एक्सेलरेशन क्या होता है और नेगेटिव एक्सेलरेशन क्या होता है। पॉजिटिव एक्सेलरेशन हो गया when initial velocity lower than the final velocity, जब जो इनिशियल वेलोसिटी है यू वो फाइनल वेलोसिटी से अगर आ, कम है तो इसलिए एक्सेलरेशन पॉजिटिव होगा। जैसे ये देखिए v minus u upon t है, तो हमने इनिशियल वेलोसिटी जो है ट्वेंटी ली है तो final velocity fifty metre per second है तो टाइम टी है तो इसका मतलब फाइनल वेलोसिटी ज़्यादा है इनिशियल वेलोसिटी कम है तो हम फिफ्टी माइनस ट्वेंटी करेंगे तो फाइव करके ये सिक्स मीटर पर सेकेंड स्क्वायर आएगा। लेकिन और दूसरी टाइप है नेगेटिव एक्सेलरेशन। नेगेटिव एक्सेलरेशन में क्या होता है कि इनिशियल वेलोसिटी जो होती है आ, वो ज़्यादा होती है और फाइनल वेलोसिटी कम होती है, इसलिए वो उसका डिफरेंस जब निकालेंगे वो नेगेटिव में आएँगे। अब हम इनको ग्राफ के ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन देखेंगे मोशन की, सबसे पहले डिस्टेंस टाइम में और दूसरी है वेलोसिटी टाइम में। डिस्टेंस टाइम में देखिए टाइम को एक्स एक्सिस में किया जाता है, डिस्टेंस को वाई एक्सिस में किया जाता है। तो अब देखिए यूनिफॉर्म स्पीड और वेलोसिटी एक ही बात होती है, अगर स्पीड एक जैसी है इनकी, स्ट्रेट लाइन बनी है, इसका मतलब यूनिफॉर्म स्पीड होगी, इसका ग्राफ स्ट्रेट लाइन बनेगा क्योंकि इक्वल डिस्टेंस और equal interval of time cover करता है। लेकिन नॉन यूनिफॉर्म वेलोसिटी में ग्राफ जो होता है कर्व की शेप में होता है, ये सीधा नहीं होता क्योंकि इसमें टाइम जो है डिस्टेंस बराबर नहीं होता, टाइम इक्वल हो सकता है, दोनों में से कोई फर्क हो तो इसलिए ये ग्राफ सीधा नहीं बनता, स्ट्रेट लाइन नहीं बनता। तो अब हम आगे इसके बड़े पढ़ेंगे एग्जाम्पल है डिस्टेंस और टाइम की क्या एग्जाम्पल है, इसको कर देखते हैं। जैसे डिस्टेंस टाइम ग्राफ कैसे बनता है। डिस्टेंस टाइम ग्राफ में डिस्टेंस ऐसे होता है जैसे अभी हमने पीछे पढ़ा उसको। तो अब हम क्या करेंगे, लेट करिए हमने ए और बी के बीच का जो है डिस्टेंस निकालना है, कितना निकालना है, उसने टाइम लिया इसको कवर करने में, ए बी में कितनी उसकी स्पीड, इसका स्पीड थी, वेलोसिटी थी। तो आपको पता है स्पीड को हम से नोट करते हैं, ए बी के बीच की स्पीड निकालनी है हमने। तो हम क्या करेंगे, यहाँ से ए पॉइंट से नीचे की परपेंडिकुलर ड्रा करें, यहाँ से लाइन इधर ड्रा करेंगे, इस केस में भी ऐसे करेंगे तो उसमें क्या डिस्टेंस ऐसे कवर होता है, नियर होता है डिस्टेंस, तो टाइम टी से भी स्पीड और वेलोसिटी दोनों करते हैं। वेलोसिटी निकालने के लिए हम क्या करेंगे, जो ये डिस्टेंस हमारी डिस्टेंस है उसने एस टू माइनस एस कर दिया, time T two minus T one कर दिया, तो ये इसकी स्पीड, ये नया फार्मूला बन गया जो हम न्यूमेरिकल में भी आपको सॉल्व करने में मदद करेगा। ये होगी यूनिफॉर्म स्पीड एंड वेलोसिटी, जिसका ग्राफ स्ट्रेट लाइन होता है। लेकिन इसमें जो ग्राफ है ये देखिए स्ट्रेट लाइन, यूनिफॉर्म में स्ट्रेट लाइन नहीं होता है। तो अब हम आगे लास्ट में इसका एग्जाम्पल पढ़ेंगे वेलोसिटी वाले, वेलोसिटी टाइम ग्राफ क्या होता है, कैसे बनता है। जैसे देखिए वेलोसिटी को हम इस साइड वाई एक्सिस में डिनोट कर रिप्रेजेंट करते हैं और डिस्टेंस को इस टाइम में। अब देखिए अगर हमारी यहाँ से एक्सेलरेशन सीधा जा रहा है, इसका मतलब वेलोसिटी में कोई बदलाव नहीं आया, एक्सेलरेशन स्ट्रेट लाइन है तो इसमें वेलोसिटी में कोई चेंज नहीं है, टाइम में बराबर टाइम बढ़ता जा रहा है। तो अब देखिए ये दो पॉइंट है, इसके बीच में हमने एक्सेलरेशन निकालना है, मोशन यूनिफॉर्म मोशन निकालना है, तो हम इस इसका रेक्टेंगल बन के इसका एरिया निकालेंगे तो वो हमारा ए से बी के बीच का एक्सेलरेशन निकल जाएगा। इस तरह इसमें भी है, इसमें देखिए अगर यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन मोशन में भी यहाँ एक्सेलरेशन ए डिनोट करते हैं स्ट्रेट लाइन या ए बी के बीच में क्या है इसका? तो ए से नीचे लाइन ड्रा करेंगे बी से भी, और इसका बीच का एरिया जो है ये रिप्रेजेंट करेगा एक्सेलरेशन तो आज हमने physical Quantities of Motion पढ़ी और ग्राफ कैसे रिप्रेजेंट करते हैं। मैं उम्मीद करता हूँ आप लोगों को इसकी समझ आई होगी। और जो हमने पहले भी पढ़ा है, इससे पहले चैप्टर में शुरू में, वो भी आप लोगों ने नोट्स बनाए होंगे, लिखा होगा। अब आगे इसको भी बनाइए। तो हम आगे और एक वीडियो लेके आएँगे जो रहता सिलेबस है इस चैप्टर को, उसको पूरा करेंगे। Thank you, have a nice.